हलो मेरे दोस्तों कैसे हैं आप लोग मेरे उमीद और मेरा विश्वास आपके साथ है सब कुछ अच्छा और बैतर होगा आज का जो टॉपिक है कि सर अभी वर्क पर्मिट के जी फीस चल रही है जो एजेंसी की फीस चल रही है वो बहुत जादा चल रही है ऐसा क्या रीजन ह तो आज इस आपको वीडियो में बताने वालाओं कि जो एजेंसी की फीस सिंगापूर में क्या चल रही है पॉलेंड में क्या चल रही है अगर आपको जॉब लेनी है ऐसा फ्रेशर तो यह क्यो जादा लग रहे है एजेंसी की डिटेल अगर आप मेरी पहली चैनल पर पहल उसे चैनल का लिंक है, डिस्किप्शन में दे रखा है, उसको जरूर सपोर्ट करें, और अगर आपने शेयर करा है, सस्क्राइब करा है, तो मुझे कमेंट जरूर बता रहा है, लेकिन इस वीडियो में आपको बताने वालो, सिंगापुर का जो वर्क पर्मिट है, उसकी एज कितनी है, तो ये एजिंसी की फीस क्यों बढ़ती जारी है, अगर आपने कभी एकनोमिक्स पड़ा होगा, या थोड़ा एकनोमिक्स से अप्लाई एंड डिमांड तो भाई, डिमांड कम रहती है, सप्लाई जादा है, तो डिमांड जो है, अगर विदेश में नौकरियों की बात करें, हमारे देश की पॉपलेशन आप जाल सकते हैं, अगर हमारे पास पांच वेकन्स निकलती हैं, तो एप्लिकेंट्स कितने निकलते हैं, यह आप गवर्मेंट सेक्टर्स में भी जानते हैं, और आप प्राइवेट सेक्टर्स में, as well as होने लगा है, आप बात करते कि सिंगापूर का जो वर्क परमिट है कितना पैसा लग सकता है, तो पहले आपको स्किल लेने के लिए, मेरे हिसाब से एक लाग के आसपास, और जॉब लेने के लिए, और जौब लेने के लिए, तो करीब धाए लाख रुपे की एजेंसी फीस लगती है, सिंगापूर का लेने के लिए जिसमें आपको 40-50 जार रुपे यानि कहने का मतलब आपकी सैलरी 40-50 जार के आसपास होगी और मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर आप जॉब कर रहे हैं सिंगापुर में तो मेरे इसाफ से 6 मैने तक आपको जो एजेंसी फीस के अतना चार्ज भाइलाक रुपे कि आसपास लगेगा वर्क परमिट पर तो 6 मैने आपको as a free काम करना पड़े कि आपको recover करना है वो 5,5 लाक रुपे अगर हम इसी तरह से European countries की बात करें पॉलेंड की पॉलेंड की प्रोशिया की माल्टा की तो आपकी जो एजेंसी फीस है वो 4-5 लाक रुपे क्योंकि वहा जादा का मतलब है क्योंकि उनके पास जो जॉप्स आती है और जो डिमांड जो है नौकरियों की डिमांड है वह बहुत ज्यादा है कहने का मतलब यह supply डिमांड का डिफ्रेंशेशन है उनके पास दो है तो हाँ पर बीस अप्लीकेंट है तो बाई एजेंसी जो है वह ज्यादा इसलिए चार्ज करते हैं क्योंकि उनके पास डिमांड तो बहुत दो की है और supply उनके पास ज्यादा है तो उनके पास एक अपॉर्चनिटीज है जब बाई डि मन में ठान ही लिया कि विदेश जानेगा तो दस बीस पचाना जार का मेरे हिसाब से देखना नहीं है क्योंकि हम जब विदेश जाते हैं तो बाई हम एक लंबा प्रॉस्पेक्टिव के हिसाब से दाना है कि हमें 10 साल 5 साल काम करना है अगर 2-3 लाग रुपय पहली बार विदेश जाने की कोई दूध नहीं है लेकि अपनी हम कंट्री में अगर बंदा सेटल नहीं है या उसको इतना इंकम नहीं हो पा रहा है पंद्रा-2-2 हजार रुपए मिल रहे हैं तो मैं prefer करूंगा कि विदेश जाया जाए कि 50-60,000 रुपए विदेश में कमाना बहुत ही के description में उसका link है rr investing academy उसका मकसद है कि आप उस channel से जुड़े और आप जब इसी काम कर रहे हैं आप 10 पार साल आप काम कर रहे हैं भार हम आपको बतेंगे investing आपको कहां करनी है आपका पैसा कहां लगने वाला है और आपका ही पैसा आपको एक दिन करोड़ पती बना के देगा तो उस channel को जुरूर जाके जुड़े thank you for watching this video